नमस्कार, दैनिक जागरण ने रिपोर्ट लिखी है कि यूपी बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए बड़ी खुशखबरी, प्रमोट होंगे हाई स्कूल के परीक्षार्थी। दैनिक जागरण ने अपने पोर्टल पर जो खबर लिखी है विस्तार से हम आपको पढ़कर सुना रहे हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड की हाई स्कूल परीक्षा के लिए पंजीकृत करीब 30 लाख परीक्षार्थियों के लिए खुशखबरी है। यूपी बोर्ड उन्हें केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई की तर्ज पर अगली कक्षा में प्रमोट कर सकता है। यूपी बोर्ड के सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों से छमाही और प्री बोर्ड परीक्षा का प्राप्तांक व पूर्णांक परिषद की वेबसाइट पर मांगा है। यह सूचना मंगलवार शाम तक अनिवार्य रूप से देनी है, यानी इस संबंध में निर्णय जल्द होने के आसार हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की हाईस्कूल व इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 अब तक नहीं हो सकी है। आमतौर पर ये फरवरी मार्च में होती है, लेकिन पहले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव, फिर कोरोना संक्रमण की वजह से परीक्षाओं का कार्यक्रम दो बार घोषित करके स्थगित करना पड़ा। और बाकी इन्होंने सीबीएसई के बारे में लिखा हुआ है। सीबीएसई ने अप्रैल में ही निर्णय लिया था कि वह हाई स्कूल के परीक्षार्थियों को अगली कक्षा में प्रमोट करेगा, जबकि इंटर के संबंध में अंतिम निर्णय होना बाकी है। सीबीएसई के निर्णय के बाद से ही यह कयास लगाया जा रहा था कि यूपी बोर्ड भी उसी की राह चल सकता है, लेकिन उस समय तक हाई स्कूल के परीक्षार्थियों को प्रमोट करने का आधार नहीं मिल पा रहा था, बल्कि शासन इस पर मंथन कर रहा था। अब यूपी बोर्ड के सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों को पत्र लिखा है कि वे हाई स्कूल परीक्षार्थियों की छमाही और वार्षिक परीक्षा प्री बोर्ड के विषयवार प्राप्तांक व पूर्णांक परिषद की वेबसाइट पर 18 मई शाम पाँच बजे तक, यानी आज शाम पाँच बजे तक अपलोड कर दें। पत्र में यह भी कहा गया है कि इस संबंध में उच्च स्तर से निर्देश प्राप्त हुए हैं। इस कार्य को शीर्ष वरीयता देते हुए सभी प्रधानाचार्य को निर्देश जारी कराकर अनिवार्य रूप से परिषद की वेबसाइट पर अपलोड करा दें। पत्र में यह भी लिखा गया है कि यदि किसी विद्यालय की वांछित सूचना वेबसाइट पर अपलोड नहीं होती है तो उस जिला के जिला विद्यालय निरीक्षक जिम्मेदार होंगे। और इन्होंने आंकड़ा दिया है कि हाई स्कूल में उनतीस दशमलव नौ चार लाख विद्यार्थी हैं और परीक्षाओं के बारे में उन्होंने और लिखा है। मैं आपको थोड़ी सी एक और बात बताना चाह रहा हूँ कि जो विद्यार्थी कंफ्यूज हैं कि उन्होंने किसी कारणों से प्री बोर्ड परीक्षा नहीं दी थी, तो मैं आपको एक छोटी सी अभी सलाह देना चाहूँगा कि आप अपने विद्यालय में जो भी आपके टीचर्स हों, फ़ोन करके एक बार बात कर लीजिए, प्रधानाचार्य से बात कर लीजिए कि आपने किस उस समय मुसीबत में बोर्ड परीक्षा, प्री बोर्ड परीक्षा अपनी नहीं दी थी, और उनसे ये बात करके अपनी समस्याएँ बता दीजिए। फिर कहिए कि अगर ऐसी जानकारी है तो विद्यालय अपने स्तर से वो चीज़ें देखकर समस्या का समाधान कर ले। और बाकी यूपी बोर्ड से संबंधित अभी फाइनल निर्णय 20 तारीख को आएगा, उसके पहले जो भी छोटी बड़ी अपडेट्स हमने आपको बताई हैं अब तक और आगे भी बता रहे हैं। तो स्टे ट्यून्ड रहिए the university connection.